तो चलिए बात करते हैं बोट्सवाना वर्सेस घाना के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा। दोनों टीमों में स्ट्रॉन्ग की बात किया तो बोट्सवाना की टीम स्ट्रॉन्ग है कागज़ पे देखी जाए तो। वैसे घाना की टीम के पास भी अच्छे अच्छे प्लेयर है तो हो सकता है घाना भी विन कर जाए, लेकिन रिकॉर्ड के आधार पे तो बोट्सवाना को ही विन करना चाहिए, यानी इनके ही पक्ष मुझे ज़्यादा मजबूत नज़र आते हैं। तो टीम जो है थोड़ा सा रिस्की टीम बन रहा है। कुछ ऐसे प्लेयर है जिनका सिलेक्शन काफ़ी कम है, लेकिन प्लेयर काफ़ी बढ़िया है, कैप्टन वाइस भी दे सकते हो। कुछ ऐसे प्लेयर है जिनका कैप्टन देखा जाए तो सिलेक्शन ठीक ठाक है, लेकिन कैप्टन के लिए तो एक के ऊपर जाना चाहिए हमें लगता है। और वीसी का ऑप्शन बहुत सारे हैं, सारा कुछ देखेंगे और एक बेहतर टीम बनाने का प्रयास करेंगे मिलकर। तो दोस्तों अगर यदि आप इस मुकाबले को खेलना चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। हर अपडेट मिलेगा वहाँ पर, फाइनल टीम मिलेगी। इनके अलावा बहुत सारे मैच का लाइनअप नहीं आता है, कोई नहीं दे पाएगा, मैं दे पाता हूँ, तो इन सब का भी फायदा मिलेगा। तो आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो दोस्तों जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते होंगे, ये हो गया डिस्क्रिप्शन। इस डिस्क्रिप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखाई देगा। इस ब्लू वाले पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। वहीं पर मिलेगी फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी होता है, और मैंने कई बार आप लोगों को फ्री में जीएल विन करवाया भी है। तो दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे कि बोट्सवाना की टीम जो है युगांडा के खिलाफ खेल के आ रही है। तो बोट्सवाना से यहाँ पर स्ट्रॉन्ग थी युगांडा की टीम, युगांडा की टीम ने विन किया, लेकिन बोट्सवाना ने किस तरह से प्रदर्शन किया वो भी चलिए देखते हैं। बोट्सवाना ने पहले बल्लेबाजी करते हुए यहाँ पर देख सकते हैं एस कैलोरी के 29 रन, और इनके अलावा अंत पे आकर देखा जाए मोहोसा की 18 रन और आर सिलास ने यहाँ पर 21 रन की पारी खेली। तो ये रहा था इनके दम पे इन्होंने 103 रन का स्कोर बनाया। और जब इसका पीछा करने युगांडा की टीम आई तो गेंदबाजी किस प्रकार से रहा, और ने होंडे की बात किया 2 विकेटें ले गए। इनके अलावे देखा जाए मोह होसा की बात किया 1 विकेटें ले गए। डी मय सूर्या इनके ऊपर खास ध्यान देना है, किस प्रकार के गेंदबाज आपको मैं बता दूं, 3-4 विकेटें आसानी से ले सकते हैं तो ले सकते हैं, गजब का है, गजब की गेंदबाजी करते हैं डी मय सूर्या। अपने टीम के कैप्टन हुआ करते थे, फिलहाल लगता है अभी भी अपने टीम के कैप्टन है, ये मुझे पता नहीं। तो इस तरह से गेंदबाजी रही थी। इनके अलावा दोस्तों घाना भी जो युगांडा के खिलाफ खेली थी तो किस प्रकार से इनका भी प्रदर्शन रहा, चलिए ये देख लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं इस अभिया जो कि गेंदबाजी सेक्शन में इन्होंने 37 का योगदान दिया। आर बाकुम अटैकिंग खेलते हैं, गजब का प्लेयर है। अगर यदि ये गेंदबाजी करेंगे तो इनसे बड़ा प्लेयर कोई हो नहीं सकता, लेकिन यही बात है कि गेंदबाजी करेंगे कि नहीं करेंगे अलग की बात है। तो ये रहा था इनका बैटिंग लाइनअप युगांडा के खिलाफ, और ये रहा इनका गेंदबाजी। देख सकते हैं आर बाकुम जब गेंदबाजी किया 4 विकेटें ले गए, तो कैप्टन वास से बेहतर इनके अलावा कोई नहीं हो सकता।
लेकिन कौन सा मैच में गेंदबाजी करेंगे नहीं करेंगे कहना मुश्किल, बल्लेबाजी तो काफ़ी गजब के ये कर ही लेते हैं। तो ये लास्ट का जो मुकाबला खेला है मोजाम्बिक के खिलाफ, तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर भी इन्होंने गेंदबाजी एक ओवर का किया, यहाँ पर देख सकते हो। अगर यदि और ओवर का गेंदबाजी करेगा तो कैप्टन वाइस मैं तो कह रहा हूँ बेहतर हो जाएगा। इनका ही नाम है ओवेड हार्वे, ये काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर के गिनती में आते हैं। यहाँ पर देख सकते हो ए सिंह चौंतीस और बाकू में इकहत्तर के स्कोर पे बड़ा स्कोर खड़ा किया और मोजाम्बिक को यहाँ पर करारी हार का सामना करना पड़ा। तो दोनों का प्रदर्शन हम लोगों ने देख लिया युगांडा के खिलाफ किस प्रकार अब दोनों आपस में टकरा रही है, तो बोट्सवाना का विन करने का चांस अधिक बनता है। तो दोस्तों कॉम्बिनेशन तो देखेंगे, लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूं। जैसा कि फ्री में टी शर्ट का अपडेट है वो आप ले लो, सारे लोगों को मैंने दिलवा दिया, आप भी चाहो तो ले सकते हो। हमारे टेलीग्राम चैनल पर वीडियो पिन किया हुआ होगा। इनके अलावा भी कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पर मैसेज करो ना, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों चलिए यहाँ पर देखते हैं किस प्रकार से मैंने कॉम्बिनेशन बनाया हूँ और क्या कॉम्बिनेशन होना चाहिए। विकेट कीपर सेक्शन में देखा जाए, इनसे बेहतर विकेट कीपर कोई नहीं हो सकता है। मोटस लंका की बात की जाए तो ये अक्सर चार ओवर की गेंदबाजी भी करते हैं और ओपन आते थे, लेकिन लास्ट मैच में इन्होंने गेंदबाजी नहीं किया तो थोड़ा सा गेंदबाजी में डाउटफुल नजर आता है, लेकिन बल्लेबाजी तो कमाल का है ही। जे थियोड्रे की बात किया, ओपन आते हैं, ठीक ठाक है, लेकिन दो विकेट कीपर लेना चाहोगे तभी इनको पिक करना। और बाकुम आंख बंद करके आपको पिक करना चाहिए। इनके अलावा मैं इनके बारे में बता दूं, जे वीफा की बात की जाए, देखो इनसे पहले वाले मैच में ये पार्ट टाइम गेंदबाजी किया करता था, साथ में ये ओपन भी आया करता था और इनके विकेट कीपर जो यहाँ पर है ये नीचे आते थे, लेकिन जब विकेट कीपर को ऊपर भेजा गया तो यहाँ पर इनका बल्लेबाजी ही नहीं आया। अगर यदि ओपन करते हैं तो इंपॉर्टेंट है और पार्ट टाइम गेंदबाजी के लिए भी जाने जाते हैं, लेकिन लास्ट मैच के आधार पर देखोगे तो इंपॉर्टेंट बिल्कुल नहीं बन रहा है। टी परेरा जैसे खेलेगा अपने टीम पे आंख बंद करके इनको भी पिक कर लेना है और कैप्टन वीसी देना चाहो तो दे सकते हो, वीसी के लिए एक अच्छा ऑप्शन हो जाएगा क्योंकि इनका रिकॉर्ड कमाल का है, तीस पैंतीस हर बार ये खेल ही लेते हैं। अब देखो भी बालाकृष्णन की बात किया, लास्ट मैच में इन्होंने एक ओवर की गेंदबाजी के लिए जरूर आए थे, दो गेंदे फेंका, बल्लेबाज अनुभवी है लेकिन कुछ खास रिकॉर्ड अभी तक इन्होंने दिखाया नहीं है, तो हो सकता है इनसे पार्ट टाइम गेंदबाजी करा ली जाए और चार नंबर पे बल्लेबाजी करें टॉप ऑर्डर पे तो एक अच्छा पिक तो हो सकता है। अगर यदि इनके ऊपर रिस्क लेना चाहते तो बिल्कुल ले सकते हो, नो डाउट। अब यहाँ पर बात करते हैं यहाँ पर एस कैलोरी का। अब तेरह परसेंट सिलेक्शन देख के ये मत चौंक जाना, मैं तो कहता हूँ कैप्टन वाइस चाहो तो दे सकते हो। क्यों दे सकते हो? ओपन आके इन्होंने अच्छी पारी खेली भैया, साथ में दो ओवर की गेंदबाजी किया, हो सकता है ज़्यादा ओवर की गेंदबाजी कर जाए और इनकी टीम के विन करने के चांस अधिक है बोट्सवाना की, तो ये और भी बेहतर प्लेयर हो जाता है। तो कैप्टन वाइस दे सकते हो, पिक तो कर, करना तो बनता है। अब आखिरी प्लेयर देखो यहाँ पर, इनके टीम पे देखा पी सिलास काफ़ी नीचे आते थे, इनके ऊपर हम बात नहीं करेंगे। भी बालकृष्णन को टॉप ऑर्डर पे खिलाया गया, तो इनके ऊपर मैं कहूँगा पिक कर सकते हो। और बोट्सवाना की टीम के विन करने के चांस है तो इंपॉर्टेंट है। लेकिन घाना की टीम में एक डी सिंह नाम का जो है ये थोड़ा सा अटैकिंग खेलते हैं, हाँ बल्लेबाजी के लिए नीचे तो आते हैं लेकिन थोड़ा सा अटैकिंग खेलते हैं। तो बी भी बाला कृष्णन के जगह अगर यदि आप डी सिंह को लेते हो तो बुरा ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं है। और वैसे टी परेरा खेलेगा तो ये दोनों को तो ड्रॉप कर ही देंगे। तो यहाँ पर एक डिसाइड आपको करना है। फिलहाल के लिए भी बालकृष्णन का थोड़ा सा पलड़ा भारी है, लेकिन डी सिंह भी इनसे कम नहीं है। चार बेहतर ऑलराउंडर की बात किया, ए सिंह को मैंने पिक किया, टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करेंगे यानी कि ओपन और पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं, फुल टाइम गेंदबाजी करेंगे तो ये भी कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन है। तो छोटे टीम के खिलाफ जो मैच होता है ना, वहाँ पर ये डिसाइड नहीं कर पाते कितने गेंदबाज खेल रहा है। अगर यदि पता चले कि ये गेंदबाजी करता है तो करता है, तो फिर टीम बनाने में दिक्कतें नहीं आएगी। आर्नी होंडे की बात करें, कैप्टन वाइस इनसे बेहतर कोई हो नहीं सकता। ओपन आके अच्छा खेलते हैं, साथ में गेंदबाजी करते हैं। लास्ट मैच में युगांडा के खिलाफ इन्होंने दो विकेटें लेके जरूर आ रहे हैं। ओवेड हार्वे की बात की जाए, काफ़ी कमाल के ये ऑलराउंडर है। हालांकि बल्लेबाजी कई बार नीचे आते हैं, कई बार ऊपर भी आ जाते हैं और गेंदबाजी चार ओवर ये इनका करना लगभग कन्फर्म ही मान लो। तो ओवेड हार्वे भी कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन है घाना की टीम से। अब यहाँ पर देख सकते हो मैं जो यहाँ पर पिक किया हूँ, इनका सिलेक्शन थोड़ा सा बोटेंग का जो है सिलेक्शन थोड़ा सा कम है, अठारह परसेंट, लेकिन ये हमारे टीम का बेस्ट प्लेयर हो सकता है और अच्छी गेंदबाजी ये करेगा। इनके अलावा आर बलेरी की बात की जाए, ये इनको तीन नंबर पे भेजा गया, साथ में इनसे स्पिन गेंदबाजी भी कराया गया, तो ये भी मुझे पसंद है, लेकिन किन के जगह पिक करूं ये मुझे पसंद नहीं आ रहा। तो हो सकता है मैं किसी बड़ा रिस्क लेकर इनको पिक करूं, लेकिन एक चीज़ मैं बता दूं, अगर यदि बोट्सवाना की टीम पहले बल्लेबाजी करेगा तो यहाँ पर ए सिंह के ऊपर आप लोग रिस्क ले लेना, ए सिंह के ऊपर आप लोग रिस्क लेके यहाँ पर आर बेलेरी को पिक कर लेना, एक बढ़िया स्पिनर हो सकता है, एक दो विकेटें ले जाए और टॉप ऑर्डर पे खेलते हैं। हालांकि बल्लेबाजी की दृष्टि से ए सिंह ही बेहतर है, वो भी पार्ट टाइम गेंदबाजी तो करता है, या फिर इनके जगह भी चाहो तो सेफ सटीक और एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है, लेकिन मैं बोट्सवाना के पक्ष में टीम बना रहा हूँ इस वजह से। इस अभी अगर यदि खेलेंगे तो बिल्कुल पिक करेंगे, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, नहीं खेल रहे इस वजह से मैंने पिक नहीं किया। डी मैसूरिया कैप्टन वाइस के लिए ज़बरदस्त ऑप्शन है, स्पिन गेंदबाजी करते तीन से चार विकेटें ले जाने की क्षमता रखते हैं, बल्लेबाजी ज़्यादा बेहतर नहीं कर पाते हैं। डी एन एफ को यहाँ पर मैं पिक किया हूँ, काफ़ी बढ़िया है, चार ओवर की इन्होंने गेंदबाजी किया था, हालांकि कोई विकेटें नहीं मिला लेकिन अच्छी गेंदबाजी की। हालांकि यहाँ पर देखा जाए इनको विकेटें जरूर मिला था यहाँ पर काफ़ी को, लेकिन ये भी बेहतर है, लेकिन डी एन एफ से ज़्यादा बेहतर मुझे ये नज़र नहीं आते हैं। इनके अलावा मैं यहाँ पर देखा जाए तो मोकेटसी को यहाँ पर पिक किया हूँ, ये गजब का स्पिनर है, ये अच्छा खासा कर सकता है, अच्छा मुझे ये बेहतर इनका रिकॉर्ड भी लगा। एक यहाँ पर नाम है, जब यहाँ पर घाना की टीम जो लास्ट मुकाबला खेली थी तो जीत सिंह वहाँ पर गेंदबाजी कर रहे थे, तो लोगों को लग रहा था भैया ये है कहाँ, ये न्यू प्लेयर इनको ऐड किया गया ड्रीम इलेवन पे, उस मैच में ये ऐड नहीं थे। तो बढ़िया एक गेंदबाज है, फास्ट गेंदबाजी करते, चाहो तो ट्राई कर सकते हो जब घाना पहले गेंदबाजी करेगी तो।
तो फिलहाल के लिए हमारा टीम देखा जाए तो कैप्टन के लिए तो आर होंडे के ऊपर ही जाऊंगा। वीसी के ऊपर काफ़ी माथापेची हो रही है। देखो यहाँ पर वीसी आर बाकुम भी बेहतर है, अगर यदि फुल गेंदबाजी करेगा तो कैप्टन भी बेहतर हो जाएगा, इतने हैं। इस कैलोरी का सिलेक्शन बेसिस पर आपको नहीं जाना, ये भी कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन है। इनके अलावा देखा जाए आर निहोंडे तो कैप्टन हो ही गया। ए सिंह पार्ट टाइम गेंदबाजी करते, बल्लेबाजी अच्छा करते, ये भी थोड़ा सा ऑप्शन बनता है। वो हार्वे अच्छा खासा ऑप्शन बन जाता है, चार ओवर इनका लगभग कन्फर्म है। तो फिलहाल के लिए हमारा जो वीसी होने वाला है वो मैं सोच रहा हूँ एस कैलोरी के ऊपर जाऊँ या फिर मैं सोच रहा हूँ ओ हार्वे के ऊपर जाऊँ। तो फिलहाल के लिए ओ हार्वे के ऊपर ही मैं जाता हूँ। हमारा ये टीम है, इस पर जो भी चेंज आपको करना चाहिए कर लेना चाहिए, जो मैंने वीडियो पे बताया हूँ, तो अच्छा खासा आप भी प्रॉफिट खुद से भी कर सकते हो। हालांकि हमारे टीम के अनुसार चलिए हम लोग मिलकर खेलेंगे। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, सीधा मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ।